हाई फ्रेंड्स इंडिया की फार्मसी यूटूब चानल में आप सभी का स्वाकत हैं दोस्तों अभी रिनी सीजन है बारिश बहुत गिर रही है ऐसे में अगर आप भीग जाता हो तो सबसे पहले खतरा रहता है धंडी बच कराना और खासी होना सर्दी होना दोस्तों अगर आ अडिया कॉलिटी का अडूसा का यह सीरप है इसमें मुझद ऐसे पाच इंग्रेंड है अडूसा तुरसी कंटकरी हल्दी और यश्टी मदू गले में खराश हो कफ हो चेस में कंजेशन हो तो इससे निजात दिलाएगा यह सीरप सपट दौरा निर्मित आयूसास अडूसा का सिरप है जोस्तों इसमें जो अडूसा है यह कफ का कप से रहत देगा तुलसी है यह भी कफ के अगेंस्ट काम करेगा कंटकरी है यह कफ को एकस्पेल करेगा बाहर निकालनेगा हल्दी जो है एंटी कफ का काम करेगा और यह श्टी मदू गले में खराश का इलाज करेगा खासी जीली क्यों नहों यह सूखी क्यों नहों आप ब्लाइंड ली यह सिरफ इस्तिमाल कर सकते हैं इंपरिकल फॉर्मला है आयरवदिक फॉर्मला है फास्ट रिलिफ्ट देता है इस इस इरफ आपको मिलेगा सिर्फ नबबेर रुपे में आयूसास अडूर सास इरफ कुल में यह फिर कुल से बाहर निकलते ताइम ज़्यादा भीग जाते हैं यह फिर बड़े विक्ति लाने के रिए उन्हें जाता है तो जाते हैं अन्य किसी काम के कारण भीगते हैं तो भीगने के बाद जो कफ तायर होगा जो भी आपका इमुनिटी विक होगा तो आप बीमार पड़ जाओगे ऐसे में यह आडूर सा कब सिरफ बहुत ही काम आएगा इसका डोस में आपको बताता हूँ पाच एमेल तीन बार देना है या फिर दस एमेल आपको दो बार देना है बच्चों के लिए पाच एमेल ठीक रहेगा डोस डोक्टर किसे पूछ कर देना अडूर सा सिरफ है रिजल्ट बढ़िया है आपको बहुत फायदा मिलेगा और इसे आप ओनलेन पर्चेस कर सकोगे मेडिका स्टोर से खरीच सकोगे सब तरफ यह मिलता है ट्रस्टेड फॉर्मिला है अडूर सा कव सिरफ के इस्तमाल से कोई भी साइड एफेक्ट आपको नहीं होगा गले में खराश हो कफ हो गिली खासी हो सूखी खासी हो उसका इलाज करने के लिए बहुत ही फायदेवाद है अगर मुझे दीवी जान करें अगर आपको सच लगती है थोड़ी बहुत पसंद आती है तो लाइक शेयर करना भूली वीडियो देखने के लिए धन्यवाद